Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं central university Jharkhand fee structure के बारे में। यहाँ पर जो है हम जानेंगे बीएड की फ़ी कितनी है, यहाँ पर डिस्कस करेंगे फर्स्ट ईयर की फ़ी, सेकंड ईयर की फ़ी और जो है टोटल आपको कितना पेमेंट करना होता है, सेमेस्टर फ़ी कितनी है, स्कॉलरशिप मिलती है या नहीं, सारे बातें जानेंगे। इस वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले बतला दूँ, आप देखेंगे यहाँ पर लाइफ साइंस की अलग है, physical science, mathematics, social science, language पर इनकी जो है आपको बतला दूँ कोर्सेस अलग है, फ़ी आपकी सेम स्केल को देखने की मिलेगी, यानी सेम फी आपको पेमेंट करना होता है। सेमेस्टर वन की देखें तो यहाँ पर बता दूँ कुछ चार्जेस जो है यहाँ पर आप देखेंगे कॉशन मनी है जो आपकी देखिए वन थाउजेंड, टू थाउजेंड आप देख रहे हैं, लाइब्रेरी कॉशन मनी आपकी टू थाउजेंड है, यूनिवर्सिटी कॉशन डिपॉजिट वन थाउजेंड है। ये आप, आप बाद में जो है विड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ पर बाद में वापस ले सकते हैं। और जो है यहाँ पर मैं उसे भी बतलाऊंगा कैसे लेना है। यहाँ पर आपको देखिए फिर कुछ देखने को मिलेंगी फ़ी, जैसा tuition fee, other academic fee, आपकी डिग्री फ़ी आपको देखने को मिलेंगी। तो फर्स्ट सेमेस्टर का जो है नाइनटीन थाउजेंड जो है आपके पेमेंट करना होगा और जो है सेकंड सेमेस्टर में आपको जो है फिफ्टीन थाउजेंड लगभग आपको पेमेंट करना होता है। अगर आप जोड़े तो यहाँ पर कितनी हो जाती है तो देखिए यहाँ पर थर्टी फोर थाउजेंड के करीब आपको लगभग पेमेंट करना होता है। बात करें थर्ड सेमेस्टर की तो आपको जो है सेम फी देखने को मिलेगा ऐसे यहाँ पर सेकंड सेमेस्टर में। तो कितना है आपका फी यहाँ पर, तो देखिए यहाँ फिफ्टीन थाउजेंड आपको पे करना है। लास्ट सेमेस्टर में आपको कितनी, यानी कि फोर्थ सेमेस्टर में भी आपको सिक्सटीन थाउजेंड पे करना होता है। तो यहाँ पर टोटल कितनी हो गई तो बतला दूँ, यहाँ पर आप जोड़ेंगे तो इकतीस हज़ार बत्तीस हज़ार लगभग आपको जो है पेमेंट यहाँ पर करना होता है। और जो है बाद में आप जो है तीन हज़ार रुपये जो आपने शुरू में शुरुआत में जमा करी थी वो जो है आप वापस ले सकते हैं। स्कॉलरशिप की बात करें तो जी हाँ, यहाँ पर स्कॉलरशिप आपको दी जाती है। आप यहाँ पर जो है जितने भी स्कॉलरशिप होते हैं नेशनल लेवल, स्टेट लेवल, आप किसी भी स्कॉलरशिप को जो है यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं और जो है ये अप्रूव करती है। याद रखिए काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है स्कॉलरशिप, तो जी नहीं, यूनिवर्सिटी प्रोवाइड नहीं करती, गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है यूनिवर्सिटी को। यूनिवर्सिटी से बस आपका जो है अप्रूव होता है, यहाँ पर यूनिवर्सिटी का कुछ जो है स्कॉलरशिप से लेना देना नहीं होता, बस वो अप्रूव करती है, आप उनके स्टूडेंट है तो आपको यहाँ पर जो है स्कॉलरशिप मिल जाएगी। तो याद रखिए आपको जो है गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप फिलअप कर रहे हैं, जैसे ही कल्याण अगर झारखंड में है तो यहाँ पर जो है नेशनल स्कॉलरशिप भी फिलअप कर सकते हैं आप, और जो है काफ़ी सारे स्कॉलरशिप भी आते हैं यहाँ पर, उसे भी जो है आप यहाँ पर फिलअप कर पाएंगे, यहाँ पर कोई भी इशू नहीं होगा। तो होप आपको fee structure समझ में आ गया हो, और जो है कुछ भी जानना हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching, best of luck.